हाँ नमस्कार साथियों। आज हम बीए थर्ड ईयर के लिए टॉपिक लेकर आए हैं। अमेरिका में जो नए राष्ट्रपति आए हैं जो बाइडन, उनके आने के बाद भारत और अमेरिकी संबंधों पर क्या असर पड़ेगा और दुनिया में जो बाइडन का आगमन कैसा रहेगा, इन सब बातों पर हम आज की वीडियो में बात करने वाले हैं। 20 जनवरी 2021 को जो बाइडन ने अमेरिका के छियालीसवें फोर्टी सिक्स्थ जो प्रेसिडेंट है, राष्ट्रपति है, उसके रूप में शपथ ग्रहण की है और डोनाल्ड ट्रंप का स्थान लिया है। अमेरिकी राष्ट्रपति का कार्यकाल चार वर्ष का होता है और जो मौजूदा राष्ट्रपति हैं वो रिपब्लिकन पार्टी से हैं, डेमोक्रेटिक पार्टी से हैं। उससे पहले डोनाल्ड ट्रंप थे, वो रिपब्लिकन पार्टी से हैं। रिपब्लिकन पार्टी और डेमोक्रेटिक पार्टी अमेरिका के जो दो मुख्य पार्टियाँ हैं, मोटे तौर पर वहाँ द्विदलीय व्यवस्था है। ये तो एक सामान्य बात रही है। अब बात आती है कि डॉन जो जो बाइडन के आने से भारत अमेरिकी संबंधों पर क्या असर पड़ेगा। देखिए, सबसे बड़ी जो समस्या हमारे सामने रही थी डोनाल्ड ट्रंप के कार्यकाल में कि डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान के साथ जो परमाणु समझौता है उसको तोड़ा है। परमाणु समझौता जब ईरान के साथ टूटा तो भारत के लिए मुश्किल खड़ी हो गई और बराक ओबामा जो डोनाल्ड ट्रंप से पहले अमेरिकी राष्ट्रपति थे, उन्होंने ईरान के साथ परमाणु करार किया था। यानी कि पहले जो ईरान का न्यूक्लियर कार्यक्रम चल रहा था, दुनिया भर की उस पर आपत्ति थी। अंततोगत्वा बराक ओबामा के समय वो सेटलमेंट हो गया था और भारत के लिए भी ये बहुत बेहतर था। भारत के लिए बेहतर इसलिए है क्योंकि भारत और ईरान के जो आपसी रिश्ते हैं वो बहुत गहरे हैं। ईरान के साथ भारत के हित जुड़े हुए हैं और इसका अंदाज़ा ही हम इस बात से लगा सकते हैं कि ईरान से हमारी जो एनर्जी सिक्योरिटी है, ऊर्जा सुरक्षा है, वो जुड़ी है। ईरान के ज़रिए हमारी जो गैस पाइपलाइन है जो समुद्र के रास्ते आनी है, उसका प्रोजेक्ट लंबित था, उस पर काम हो रहा था। उसके अलावा ईरान और पाकिस्तान के जो आपसी रिश्ते बहुत अच्छे नहीं हैं, ख़ास तौर पर वो कुछ सिया सुन्नी विवाद है तो इसकी वजह से ईरान के साथ भारत के रिश्ते मजबूत हो जाते हैं। ईरान का जो बंदरगाह है, चाबहार बंदरगाह, जिसके ऊपर भारत काम कर रहा था, लेकिन डोनाल्ड ट्रंप ने जो ही परमाणु करार तोड़ा और दुनिया भर पर यह दबाव बनाया कि वो ईरान से अपने रिश्ते ख़त्म करे, उनसे तेल, गैस या जो भी चीज़ें उनको लेना बंद करे तो भारत भी उसके दबाव में आया। भले हम कितना भी ये कहें कि हमारी जो विदेश नीति है वो स्वतंत्र है, लेकिन अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में जो कुछ घटता है, ख़ास तौर पर अमेरिका की लाइन से हम बहुत ज़्यादा दूर जा नहीं सकते, क्योंकि हमारे अंतर्राष्ट्रीय हित हैं वो काफ़ी कुछ इस बात पर निर्भर करते हैं कि हमारे अमेरिका के साथ रिश्ते कैसे हैं। आज की जो दुनिया है उसमें अमेरिका एक सुपर पावर की स्थिति में है। तो इस तरह से ईरान और अमेरिका दोनों को एक साथ साध पाना हमारे लिए मुश्किल हो गया था। तो हम कहीं ना कहीं डोनाल्ड ट्रंप के कार्यकाल में, और ये दिक्कत हमारे साथ नहीं थी, दूसरे देशों के साथ भी थी, तो हमने अमेरिका के पास ही जाना पसंद किया, ईरान से दूरी बनाई। तो उसका खामियाजा ये हुआ कि चाइना ईरान के करीब आ गया, वह चाबहार बंदरगाह पर वो काम करने लगा। और सबसे बड़ा जो ईरान का हमारा लाभ था वो ईरान के रास्ते से हम अफ़गानिस्तान तक जाते हैं। ईरान से होता हुआ एक रास्ता जाता है, हाईवे जाता है, जिसे देलाराम जेरांग राजमार्ग कहते हैं, जो चाबहार बंदरगाह से और अफ़गानिस्तान के हेरात प्रांत तक है। और ये जो उसी कॉरिडोर का प्रत्युत्तर है जो चाइना ने पाकिस्तान में बनाया है, जिसे हम जो चीन पाकिस्तान आर्थिक कॉरिडोर कहते हैं, जो ग्वादर बंदरगाह से लेकर और चाइना के जो जिंगजियांग प्रांत है वहाँ तक जाता है। तो हमने उसका जवाब वहाँ दिया था, लेकिन रिश्ते गड़बड़ाए हैं तो ईरान से दूरी बनी तो उसकी दिक्कतें आई। अब हम ये उम्मीद करते हैं कि चूँकि डेमोक्रेट्स हैं, डेमोक्रेट्स का जो एक बेहतर रवैया रहता है, ओबामा भी डेमोक्रेट्स थे क्योंकि वो डेमोक्रेटिक पार्टी से आते थे और ओबामा के समय जो बाइडेन है उपराष्ट्रपति भी रहे हैं। तो अब ये उम्मीद की जानी चाहिए या हम कर सकते हैं कि ईरान और अमेरिका के जो संबंध है वो बेहतर होंगे, और बेहतर संबंध होंगे तो हमारे लिए ईरान और अमेरिका के साथ विदेश नीति में दोनों को साथ ले चल पाना आसान रहेगा।
तो एक तो हमें ये लाभ होगा। दूसरा, जो बाइडन ने कहा है कि वो अफ़गानिस्तान में अभी सेनाएँ बनाए रखेंगे तो इसका लाभ हमें होगा, क्योंकि अफ़गानिस्तान से अगर सेनाएँ जाती हैं, डोनाल्ड ट्रंप ने जिस तरह से वहाँ से सेना हटाई भी हैं और घटती ही जा रही थी तो उसका खामियाजा भारत के लिए ये होता है कि अगर वहाँ से अमेरिका अपनी पूरी सेना अफ़गानिस्तान से हटा लेता है तो फिर वहाँ वापस जो कट्टरवाद है, चरमपंथ है, उसको पनाह मिलती है और फिर जो वहाँ से आतंकवाद पनपेगा तो फिर जो भारत में ख़ास तौर पर जो कश्मीर में अलगाववाद है उसको हवा मिलती है। तो इन सब चीज़ों से भारत की सुरक्षा को मुश्किलात आने वाली थी। तो इस मामले में <clears throat> Bharat के लिए बेहतर है। इसके अलावा भी जो डोनाल्ड ट्रंप का जो कार्यकाल था वो वैश्विक मूल्यों के लिए बहुत हल्का दौर था। उन्होंने कई ऐसे फैसले लिए दुनिया में जो न केवल भारत के लिए बल्कि दुनिया के तमाम देशों के लिए मुश्किल के रहे। और उनका एक फैसला था पेरिस परमाणु समझौते से पीछे हटना। पेरिस परमाणु समझौता 2016 में जो बराक ओबामा के समय ही हुआ था। ओबामा के कार्यकाल है वो अमेरिका के लिए उपलब्धियों से भरा रहा था। उसने अमेर ईरान के साथ अपने संबंध बेहतर किए, परमाणु करार किया, उन्होंने पेरिस समझौते पर दुनिया को एक मत लेकर आए। जो पेरिस समझौता है वो जलवायु परिवर्तन को लेकर है। तो उसमें जो कुछ लक्ष्य तय हुए थे जिसमें अमेरिका भी शामिल हुआ और अमेरिका ने भी ये जो एक तरह से प्रतिबद्धता दोहराई थी, अपने सहमति दी थी कि वो एक निश्चित समय तक वो अपने यहाँ से जो कार्बन उत्सर्जन है उसको कम करेगा। लेकिन डोनाल्ड ट्रंप ने आते ही परमाणु जो उसका पेरिस जो जलवायु समझौता है उससे बाहर हो गया और उसके बाद फिर ये कहा जाने लगा कि भाई जब दुनिया का इतना बड़ा पावरफुल देश ही जलवायु परिवर्तन को लेकर गंभीर नहीं है तो फिर दुनिया इस मुश्किल का सामना कैसे कर पाएगी। अब जो बाइडन ने ये संकेत दिए हैं कि वो जलवायु परिवर्तन समझौते में वापस लौट कर आएँगे। उसी तरह से उन्होंने मुसलमानों के बारे में डोनाल्ड ट्रंप की जो पॉलिसी है वो बेहद ख़तरनाक रही है, रंगभेद की रही है, जबकि भारत हमेशा रंगभेद के खिलाफ रहा है। उसका जो सपोर्ट है, उसने जो गोरे लोग हैं उनको अपने करीब रखा है, ऐस जो श्वेत हैं, अश्वेतों के प्रति जो हेट क्राइम है वो अमेरिका में बढ़ाया है। हालाँकि भले ही उनका एक घरेलू मामला है, लेकिन भारत की जो विदेश नीति है उसमें हमेशा रंगभेद के विरोध की रही है। गांधी जी ने तो दक्षिण अफ्रीका में रंगभेद के खिलाफ लड़ाई लड़ी है। तो वहाँ आइडियोलॉजिकल स्तर पर भारत भी उससे सहमत नहीं था। हालाँकि वो अमेरिकी समाज और लोकतंत्र के लिए भी ये उनकी जो पॉलिसी कहें या उनकी जो कोशिश है वो अच्छी नहीं थी।
तो उम्मीद करते हैं कि जो बाइडन के आने से जो अमेरिका को खुद को भी जो क्षति पहुँची है और दुनिया में भी डोनाल्ड ट्रंप की वजह से जिन मूल्यों को नुकसान पहुँचा है, उनकी वापसी होगी। डोनाल्ड ट्रंप ने अपने कार्यकाल में पश्चिमी एशिया के नौ मुस्लिम देशों के नागरिकों का अमेरिका में प्रवेश निषिद्ध कर दिया था। उस फैसले को अब डोनाल्ड ट्रंप जो जो बाइडन है, इन्होंने वापस लिया है, अब वो आ जा सकेंगे। तो इस तरह से कई ऐसे कदम हैं। दूसरा, जैसे अभी यहाँ भारतीय कामगारों के लिए जो H one B H one B one जो वीज़ा है, उसको पर भी उन्होंने कटौती कर दी थी। तो उम्मीद करते हैं कि जो बाइडन के आने से उसमें बेहतरी होगी। लेकिन जो बाइडन के लिए आने वाला जो समय है वो चुनौतियों से भरा है। चुनौतियों से भरा इस रूप में है क्योंकि उसे एक तो जो क्षति घरेलू स्तर पर डोनाल्ड ट्रंप के दौर में उपजी है, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप के दौर में जो अमेरिकी समाज है वो बट गया है। और ऐसा कहते हैं कि अमेरिकी समाज इससे पहले तब बटा था जब गृह युद्ध हुआ था, जहाँ जब दास प्रथा का अंत हुआ था, इब्राहिम लिंकन का दौर था, उसके बाद अमेरिकी समाज इतना विभाजित अब है। काफ़ी दंगे फसाद भी हुए इनके समय, इसके समर्थकों का। तो उस स्थिति को बेहतर स्थिति में लाना जो बाइडन के लिए घरेलू स्तर पर सबसे पहली चुनौती है। दुनिया में उन्हें जो चीन का जो प्रभुत्व है, साम्राज्यवाद है, उसको संतुलित करना पड़ेगा। ईरान से बेहतर रिश्ते कायम करने पड़ेंगे। पश्चिम एशिया में जो उसकी पकड़ कमज़ोर हुई है, उसे और अधिक मजबूत करना पड़ेगा। और भी दुनिया भर में जो कार्यक्रम हैं, वो चलाने होंगे। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि जो जो बाइडन का जो दौर है, वो भारत के लिए ज़्यादा बेहतर दौर साबित होगा बनिस्बत डोनाल्ड ट्रंप के। धन्यवाद।